हेलो गाइस, मैं हूं कोमल और Recipes Of Komal में आपका स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूं ऑमलेट की करी मेरी मम्मी के स्टाइल से, बहुत ही यूनिक और बहुत ही टेस्टी, तो आप ज़रूर बनाएं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मेरी वीडियो अगर जो आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और मेरे वीडियो के नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसी तरीके की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहूँ। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं।
की करी बनाने के लिए हम ले रहे हैं, ये देखिए पाँच अंडा, देख सकते हैं आप। इसी से हम लोग अपनी कढ़ी तैयार करेंगे। और थोड़ी सी मैं ऑयल ले रही हूँ छः चम्मच के करीब। और अदरक लहसुन और मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को अच्छे से तीनों को एक साथ पीस लिया है, ये देख सकते हैं आप। और दो मैंने बड़े साइज़ के प्याज को अच्छे से काट लिया है, ये देखिए। इसी से हम लोग अपनी कढ़ी तैयार करेंगे। और थोड़ी सी मैं यूज़ कर रही हूँ धनिया पत्ती, ये देखिए। और थोड़ी सी मैं हरी मिर्च यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और मसाले में मैं सब कुछ एक एक चम्मच ही यूज़ कर रही हूँ, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया, काली मिर्च और थोड़ी सी मीट मसाला, गरम मसाला और जीरा पाउडर। इन सबको मैं एक एक चम्मच यूज़ कर रही हूँ। और थोड़ी सी मैं स्वाद अनुसार नमक ले रही हूँ और थोड़ा सा मैंने हींग लिया है, ये देख सकते हैं आप। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ आगे क्या करना है। ये देखिए, एक मैंने कटोरा लिया, उसमें मैं अपने सारे अंडे को इसी तरीके से फोड़ लूँगी। अगर जो आपको कुछ भी समझ में ना आए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं। और देखिए मैंने अपना सारा अंडा इसी तरीके से फोड़ लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे अपना प्याज। ये देखिए जो मैंने आपको दिखाया था वही प्याज मैं यूज़ कर रही हूँ। और थोड़ी सी मैं यूज़ करूँगी हरी कच्चा मिर्च। ये देखिए मैं थोड़ी सी ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो थोड़ी कम भी यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैं स्वाद अनुसार नमक यूज़ कर रही हूँ, एक चम्मच के करीब। चलिए अब इन सबको एक साथ मिला लेते हैं। देखिए इसी तरीके से हमें मिलाना है। देखिए अब ये मिल चुका है, बस इसको अच्छे से चला लें जिससे नमक अच्छे से मिल जाए। मैंने एक तवा लिया है जिसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था और तीन चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है। अब इसमें मैं अपने देखिए इसको अच्छे से तवे पे पहले मैं तेल को फैला लूँगी जिससे मेरा अंडा चिपकेगा नहीं। चलिए अब थोड़ा-थोड़ा करके हम लोग अपना अंडा का रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको डालना है, बस थोड़े-थोड़े ही डालने हैं हमें। ये देखिए आप देख सकते हैं, बस इसी तरीके से डालना है। और ऑमलेट जिस तरीके से बनता है बस वैसे ही इसको बनाना है।
और मेरा वीडियो अगर जो आपको अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें मेरे चैनल को। ये देखिए मेरा अंडा कितना अच्छा कलर आया मेरे अंडे का। इसी तरीके से इसको बना लेना है और इसको मैं देखिए चार भागों में डिवाइड कर दूँगी। ये देख सकते हैं आप, इसी तरीके से आपको भी काट लेना है। बस मैं इसी तरीके से काट कर इसको यूज़ करूँगी कड़ी में अपना। देखिए ऐसे ही बस हमें अब इसको निकाल लेना है। ये हमारा अंडा हो चुका है। चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। इसी प्रोसेस से हमें दूसरा भी अपना ऑमलेट तैयार करना है। ये देख सकते हैं आप। बस इसी तरीके से मैं सारे अंडे को अपना बना लूँगी। ये देखिए, चलिए अब इसको पलट लेती हूँ। ये देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया। उप्स, थोड़ी सी मेरी तवे पे लग गई थी, उसको मैं हटा ले रही हूँ। चलिए अब इसको भी हम लोग कट कर लेते हैं। जिस तरीके से उसको मैंने काटा था उसी तरीके से इसको भी काट ले रही हूँ। ये देखिए, बस ऐसे ही काट कर निकाल लेना है। तवे पे काटने से इजी होता है, इसीलिए मैं तवे पे काट रही हूँ। आप चाहे तो प्लेट में डालने के बाद काट सकते हैं। चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। देखिए मैंने इसी प्रोसेस से तीसरा भी इसी बना लिया है। ये देखिए, बस इसको भी मैंने ऐसे ही कट कर लिया है। चलिए अब इसको निकाल लेती हूँ। अब मैं एक ले रही हूँ कढ़ाई, उसमें मैं डाल दूँगी अपना ऑयल। ये देख सकते हैं आप, मैंने ऑयल डाल दिया। और मैंने तेज़ पत्ता दिखाना मैं स्किप हो गया था मुझसे, इसलिए मैं आपको अभी दिखा दूँगी। देखिए थोड़ी सी मैं हींग ले रही हूँ और एक तेज़ पत्ता लूँगी। ये देखिए, ये मैंने तेज़ पत्ता एक ले लिया। अब इसमें हम लोग अपने कटे हुए प्याज डाल देंगे। अब इसको अच्छे से हम लोग थोड़ी देर के लिए फ्राई होने देंगे। देखिए इसी तरीके से चलाना है हमें, बस इसको इसी तरीके से भूनते रहे। देखिए हमारा प्याज अब थोड़ा-थोड़ा भूनने लगा है। ये देखिए अब इसमें हम लोग अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट डाल देंगे। आप चाहे तो प्याज काट के नहीं यूज़ कर सकते, पीस कर भी डाल सकते हैं आप। मैंने दोनों तरीके से यूज़ किया है, आप चाहे तो एक ही तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इसी तरीके से हमें चलाते रहना है, बीच-बीच में आप चलाते रहें। ये देखिए कितने अच्छे से ये लाल हो चुका है। अब इसमें हम लोग अपने सारे मसाले जो जो मैंने आपको दिखाया था वो सब मैं डाल दूँगी। मैं गरम मसाला अभी यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो बाद में यूज़ कर सकते हैं।
देखिए, हमने अपना सारा मसाला डाल दिया और अब इसको हम लोग अच्छे से इसी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हमें चलाते रहना है। देखिए, मसाला हमारा भूनने लगा है। ये देखिए, साइड साइड से ऑयल भी छोड़ रहा है। बस इसी तरीके से भूनना है हमें। देखिए, हमारा मसाला कितना अच्छा भून गया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड यूज़ कर दूँगी क्योंकि मेरा मसाला थोड़ा सा जलने लगा था, इसीलिए मैं थोड़ा सा पानी यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए, ऐसे ही बस हमें थोड़े थोड़े देर में इसको चलाना है। ये देखिए, मैं दो हरी मिर्च डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसको नहीं भी डाल सकते, मुझे हरी मिर्च अच्छी लगती है इसीलिए मैं डाल रही हूँ। आप स्किप भी कर सकते हैं। बस इसको थोड़े थोड़े देर में चलाना है। चलिए अब मसाले को थोड़ा ढक लेते हैं, तब तक ये अच्छे से भून भी जाएगा और हमारा मसाला अच्छा कलर भी आ जाएगा। ये देखिए मेरा मसाला का कितना अच्छा कलर आ गया है। इसी ऐसे ही बस हमें चलाते रहना है। ये देखिए मैं थोड़ी सी इसमें पानी ऐड की हूँ, मैं इतने ही यूज़ कर रही हूँ। अगर जो आपको कम लगे तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरा उबाल आने लगा है पानी में। अब हम लोग अपने कटे हुए ऑमलेट डाल देंगे, जिसको मैंने अच्छे से चार टुकड़ों में काट दिया था। ऐसे ही डाल लेना है हमें। अब डालने के बाद बस इसको थोड़ा सा चला लेंगे। ये देखिए हमने चला लिया। अब हमारा उबाल आने लगा है कढ़ी में। बस अब इस पर थोड़ी सी मैं हरी धनिया पत्ती डाल दूँगी। धनिया पत्ती से अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए मैं धनिया पत्ती यूज़ कर रही हूँ। अगर जो आपको पसंद ना हो तो आप नहीं भी डाल सकते, कोई बात नहीं। मैं डालती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, कढ़ी में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। चलिए अब इसको हम लोग थोड़े देर के लिए ढक लेते हैं, दो मिनट के लिए ऑलमोस्ट। ये देखिए ये हमने ढक लिया। बस पाँच मिनट के बाद हम लोग इसको खोल सकते हैं। आप पाँच मिनट के लिए रख सकते हैं या तो दो मिनट के लिए भी। मैंने पाँच मिनट के लिए रखा था। ये देखिए मेरा कितना अच्छा कलर आ गया है। ये देखिए मेरा ऑमलेट बन के रेडी है, ऑमलेट की कड़ी। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें। चलिए नेक्स्ट।